नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne. हिंदुस्तान में क्रिटिकल या फिर बैलेंस्ड बायोग्राफी या जीवनी लेखन का ज़्यादा ट्रेडिशन नहीं है। ज़्यादातर समय लोग अपने जो सब्जेक्ट्स हैं, ख़ासतौर से अगर वो राजनीतिक हो, तो उनको उन्हीं के बारे में चुनते हैं जिनको वो पसंद करते हैं या जिनकी राजनीति से वो सहमत हैं। तो एक तरह से हमको अक्सर देखा जाता है कि हिंदुस्तान में पॉलिटिकल बायोग्राफीज भक्ति संगीत से बहुत करीब लगता है। इनमें कई एक्सेप्शंस भी होती हैं। उनमें से एक एक्सेप्शन अभी हाल में एक नई किताब आई है, हिंदुस्तान के भूतपूर्व प्रधानमंत्री Atal Bihari Vajpayee, उनके ऊपर एक किताब आई है, Vajpayee the ascent of the Hindu right 1924-1977। आज हम बात करेंगे इस किताब के लेखक से, Abhishek Choudhary. अभिषेक जी, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई, एक बहुत ही बेहतरीन और क्रिटिकल और बैलेंस्ड के बीच का, किसी को क्रिटिकल लग सकता है, किसी को बैलेंस्ड लग सकता है, लेकिन भक्ति तो नहीं है इसमें। तो एक ऐसी किताब लिखने के लिए सबसे पहले तो आपको बधाई हो।
बहुत बहुत धन्यवाद आपके एंडोर्समेंट के लिए भी और सबसे ज़्यादा मुझे यहाँ बुलाने के लिए।
और आ, नहीं, सबसे ज़्यादा तो मतलब हम मतलब चाहते कि आपकी ये दो वॉल्यूम में किताब आई है, पहली वॉल्यूम अभी आई है, दूसरी वॉल्यूम इस दिसंबर में आनी है, तो उसकी बहुत व्याकुलता से इंतज़ार रहेगा।
जी, दिसंबर में आनी जी।
तब कोशिश करेंगे कि दूसरे अध्याय के बारे में बात करें, लेकिन दूसरे अध्याय के बारे में कुछ तो बात आज भी होगी, क्योंकि 77 पे Atal Bihari Vajpayee की जीवनी के बारे में आज हम ख़त्म नहीं करेंगे बात, क्योंकि उनका करियर तो एक सौ सतहत्तर के बाद हिंदुस्तान में वाकई शुरू होता है।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
सबसे पहले Atal Bihari Vajpayee, मैं थोड़ा पर्सनल नोट पे मैं शुरू करना चाहता हूँ। हम जिस वक्त पत्रकारिता के पेशे में आए एटीज़ में, तो हम लोग अटल जी को एक हार्मलेस किस्म का पॉलिटिकल सोल मानते थे। हार्मलेस इन द सेंस कि माना जाता था कि राजनीतिक तो बड़े क्रुकेड होते हैं, बड़े कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, हमेशा दांव पेंच खेलने में लगे रहते हैं। लेकिन अटल जी के बारे में कहा जाता था कि बड़े ऑनेस्ट हैं, बड़े सिंपल किस्म के आदमी हैं। बाद में कहा जाता था, एक फ्रेज बाकायदा अंग्रेजी के जर्नलिज्म में मतलब ये पॉपुलर चल पड़ा कि the right man in the wrong party.
आपकी किताब में जो सबसे स्ट्राइकिंग जो शुरू में मेरे को लगा कि आप बड़े क्लिनिकली एस्टैब्लिश करते हैं कि वो right man in the wrong party, जिस तरह से सही इंसान और गलत पार्टी, मतलब जो एक पॉलिटिकली करेक्ट, जो लेफ्ट ऑफ सेंटर या लिबरल ओपिनियन में कि jan sangh खराब पार्टी है, लेकिन हाँ at heart Atal Bihari Vajpayee Nehruvian थे।
जी, बिल्कुल।
इस मिथ को आपने डिबंक किया है। तो सबसे पहले मैं आपसे आपका जो शोध हुआ है उसमें मैं जानना चाहूँगा कि उनके जो फॉर्मेटिव ईयर्स थे, उनके जो स्कूल, कॉलेज और जो अर्ली फोर्टीज़ का जो पीरियड था पब्लिक लाइफ में आने के पहले, जब एक तरह से उनका पूरा आइडियोलॉजिकल कोर गठित हो जाता है, उसके बारे में ज़रा बताइए।
जी। आ, नहीं, मुझे लगता है कि, और ये मैंने रिसर्च में बहुत ही शुरू में देखा कि जो ये जो थोड़ी ये मिथ है कि वो आ,
लिबरल थे, नेहरूवियन थे, हाँ
हाँ, या फिर ये जो जो आपने क्लीशे जो है है कि right man in the wrong party, तो वो मैंने देखा कि वो आर्काइव्स में कुछ ही समय बिताने के बाद मैंने देखा कि ये बहुत ही गलत धारणा थी।
हाँ, कि right man in the wrong party. हम्म।
और जब मुझे राष्ट्रधर्म का वो पहले उनके एसेज मिले तो फिर
राष्ट्रधर्म संघ परिवार से जुड़ा हुआ कोई पब्लिकेशन था।
जी ए, ए, एक उनका एक माउथ पीस था जो उन्होंने अगस्त 1947 में, जब बिल्कुल उसी महीने जब आज़ादी मिली थी उसी महीने, और जब पार्टीशन हुआ था तो उसी महीने उन्होंने फ्लोट किया था लखनऊ में, तो उसके वो सह संपादक थे उस समय।
हम्म। जी, तब तक पांच जने नहीं शुरू हुआ था।
नहीं, पाँच जनवरी जनवरी 1948 में शुरू होता है, उसके छः महीने बाद।
जी, उसके हाँ।
उसके भी इसके दो जो संपादक थे, राजीव लोचन अग्निहोत्री जो रीवा के थे, एक संघ प्रचारक थे, और श्री Vajpayee थे, वही दोनों उसके भी आगे जाके, और वो उस पंचजन्य तभी शुरू हुआ जब वो ये सफल हो गया, जब ये जिसको इन्होंने सक्सेसफुली मंथली लॉन्च कर दिया तो उन्हें लगा कि नहीं अब हमें कुछ वीकली भी लॉन्च करना चाहिए, तो उसके पीछे वो आइडिया था।
जी जी जी। जी,
लेकिन अभी मैं थोड़ा सा, हाँ अभी मैं थोड़ा सा उससे भी पीछे आता हूँ कि मतलब वो बहुत ही गलत धारणा है मुझे लगा।
तो राष्ट्रधर्म की बात कर, हाँ तो जी।
वो डिसेंट आदमी खास करके बाद के अगर दशकों में देखे तो वो बिल्कुल एक तरीके से देखे तो वो आ, मतलब पर्सनल सेंस में वो काफ़ी डिसेंट थे, लेकिन अगर आप jan sangh का और उनका अगर इतिहास देखते हैं तो बिल्कुल मुझे वो मतलब वो right man in the right party तो थे ही, और इनफैक्ट वो हमेशा या तो उस पार्टी को लीड कर रहे थे किसी तरीके से, या उसको मुश्किल वक्त में डिफेंड कर रहे थे।
हम्म,
जब वो पार्लियामेंट में नहीं थे उस टाइम में वो, जैसे कि गांधी की हत्या के बाद जो बैन लगा था उस टाइम में वो अंडरग्राउंड में बहुत एक्टिव थे।
क्या कैसे जी,
और सच बात तो ये है कि वो उसी से वो नोटिस हुए, जो पहली बार उन्हें नोटिस किया गया वो उसी के कारण नोटिस किया गया, क्योंकि उस समय ऐसा हुआ था कि काफ़ी सारे लोग जो इस्टेब्लिश थे वो लोग संघ को छोड़ के, जो भी अब बाद में लोगों ने कारण अलग अलग बता दिए हो, लेकिन उस समय ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है।
उस समय उनको लगा कि संघ के साथ एसोसिएशन पर्सनली नुकसानदायक हो सकता है।
जो भी, हाँ मुझे मेरे पास उसका पूरा एविडेंस नहीं है कि उन्होंने क्यों छोड़ दिया, लेकिन इवन जो देवरस ब्रदर्स थे, भावराव देवरस थे और और उनके जो बड़े भाई बाला साहेब देवरस थे, जो बाद में संघ संघ के प्रमुख भी बने।
बाला साहेब देवरस।
और ये अभी भी जो संघ में उस समय मिस्टर Vajpayee के जनरेशन के जो लोग थे, एम जी वैद्य थे, इनमें इन इन सबों ने कुछ समय तक छोड़ दिया था। अब उसकी वजह
बाला साहेब देवरस के बारे में ये भी कहा जाता था कि गोलवलकर जी के साथ उनके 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 कई सारे
वो तो बहुत बात की बात है। नहीं नहीं, वो तो बहुत बात की बात है, ये सब बात की बात है और ये सब मुझे लगता है ये मिथ है।
कुछ कुछ
लेकिन जो भी but the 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 condense story is कि उन्होंने नहीं छोड़ा, वो उसको हमेशा उस टाइम में भी उन्होंने ना सिर्फ साथ दिया, वो लीड कर रहे थे, वो अंडरग्राउंड में एक्टिव थे, वो अलग अलग शहर।
Vajpayee की बात कर रहे हैं हाँ हाँ।
हाँ बिल्कुल, पहले वो इलाहाबाद में उन्होंने राम रखा सहगल की वो क्राइसिस थी, उससे वो उस, उसको चलाने की कोशिश किया उन्होंने। फिर जब एक बार फिर से क्लैम्प डाउन हुआ दिसंबर में 1948 में, तो फिर उन्होंने चेतना का शुरू शुरू किया बनारस में। बहुत ज़्यादा वो चला नहीं, सफल नहीं हुआ, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि वो हमेशा उसमें एक्टिव रहे और उसको नोटिस किया गया। तो उसके बाद उसका उसका ये हुआ कि उन्नीस सौ उनचास में जब संघ पे बैन खत्म हुआ, तब तक वो ऑलरेडी वो जो है, वो ऐसे भी प्रसिद्ध थे, उनकी कविता प्रसिद्ध थी और वो संपादक थे, तो उस सर्कल में तो जाने ही जाते थे।
मतलब
लेकिन उसके बाद वो यूपी में घूम घूम के वो स्पीच स्पीच देने लगे। तो पहली बार जब वो पब्लिकली उन्होंने बोलना शुरू किया, वो संघ के बैन के तुरंत बाद वो करना शुरू किया, तब तक वो नहीं बोलते थे। और इन दैट सेंस उन संघ के बैन के दौरान वो निखर के सामने आए संघ परिवार में, उनको नोटिस किया गया। तो वो बात तो पूरी तरीके से गलत है कि, कि right man in the wrong party वाली बात तो पूरी तरीके से वो गलत है। लेकिन हाँ, मतलब अगर आप उनका अरियर अगली सॉरी अर्ली करियर देखें, शुरू शुरुआती करियर देखें, तो उसकी दो वजह है। एक तो पहली बात उनके बैकग्राउंड कैसा था। देखिए कि वो एक कान्यकुब्ज ब्राह्मण परिवार से आते थे और उनके जो ग्रैंडफादर थे वो उन्नीस वो 1860 की उनकी पैदाइश थी। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि उनमें उस तरीके की पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस नहीं थी। वो हमेशा की तरह जो उस समय में जो ब्राह्मण होते थे सेंट्रल इंडिया के, वो बनारस जाके अपना पढ़ के आते थे, अपना पूजा पाठ कराते थे अगल बगल के गाँव में, उनको ब्राह्मणों से मतलब रहता था, उस उन्हीं के यहाँ उनकी शादी होती थी और जो जने वने करा के या पठन, हाँ गीता का जो पाठ वाठ होते हैं उससे उनका जो है वो खर्चा चलता था।
उसी से उनकी दिनचर्या खर्चा चलता था।
तो उनमें वो तब तक वो पॉलिटिकल कॉन्शियस नहीं थी। ये आया श्री Vajpayee के जो फादर थे कृष्ण बिहारी Vajpayee के समय, उस नहीं, हाँ वो वो भी बात की बात है।
जो ग्वालियर गए स्कूल में नौकरी करने सिंधिया सिंधिया हाँ।
उससे पहले 1880s में ऐसा हम मानते हैं कि जो ये हिंदू नेशनलिज्म जो फ्रेज है वो वो पॉपुलर हुआ उन्नीस सौ नाइनटीन ट्वेंटीज़ के डेकेड में, थोड़ी गलत धारणा है, उससे थोड़ा पहले हो चुका था वो 1880s के डेकेड में। और ये मैंने किताब में लिखा है कि टाइम्स ऑफ इंडिया में भी एक आर्टिकल आया था 1902 में कि कैसे पिछले 20 साल में हिंदू नेशनैलिटी ये जो फ्रेज है, और वो बहुत मजाक उड़ाते हैं उसका, वो एडिटोरियल जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग रो, रोचक एडिटोरियल, वो मजाक उड़ाता है कि ये तो कभी संभव नहीं है कि हिंदूज एक साथ आ जाएं कि देखो एक मराठी को एक बंगाली से क्या लेना देना है।
जी। हम्म। हम्म।
इन्होंने सच बात यह है कि इन्होंने पास में इन्होंने लड़ाई लड़ी है एक दूसरे के खिलाफ, तो they thought it was ludicrous, उनको लगा नहीं कि ऐसा कभी हो सकता है। लेकिन बहरहाल ये सब बातें जो हैं वो चल रही थी। तो आगरा में आर्य समाज बहुत पहले आ चुका था तो जब तक इनके पिताजी अपने स्कूल वाले फॉर्मेटिव ईयर्स में आए, तब तक वो आर्य समाज का इन्फ्लुएंस था, इन्होंने अंग्रेजी की पढ़ाई की और जो एक बेसिक आइडिया होता है नेशनहुड, सिटीजनशिप क्या होता है, पैट्रियोटिज्म क्या होता है, तो उस सब के कारण उनके मन में जो है एक पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस जिसको कहते हैं वो पहली बार विकसित हुआ।
हम्म।
तो वो जो है वो एक रेडिकल सा ब्रेक था श्री Vajpayee के जो ग्रैंडफादर थे और उनके फादर के बीच में, ठीक है। और उसको जो है इनको वो एक तरीके से विरासत विरासत में मिली, क्योंकि ये भी आर्य समाज जाना शुरू कर दिए।
उनको विरासत में मिली।
और जब ये 10-11 साल के थे तो ग्वालियर में पहला पहली शा, शाखा खुली संघ, संघ की, और तब ये संघ के शाखा में जाना शुरू कर दिए।
जी। मतलब अटल बिहारी जो है अब बचपन से ही शाखा में जाने लगे थे।
बिल्कुल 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 बचपन से ही जाने लगे थे। तो वो जो एक जो उनका जो इनेट कंजर्वेटिज्म है जो है वो बाद का वो या वो काफ़ी हद तक जो है वो ग्वालियर के दिनों का ही है मैं कहूँगा।
हम्म।
और बाद में फिर जो उन्होंने जो चॉइसेस बनाए, चॉइसेस एक्सरसाइज किए, उन उनके पास ऑप्शन था कि वो एक लेक्चरशिप या कॉलेज में उनको नौकरी मिल सकती थी, वो सिंधिया रियासत में भी उनको नौकरी मिलने वाली थी।
हम्म। जी।
तो इन सब ये सब हाँ नहीं लेके वो जाना चाहते थे, क्योंकि उनका वो ख्वाब था, उनका वो सपना था कि मैं पत्रकारिता करूं।
नहीं लेके वो पॉलिटिकल पाथ में जाते हैं। लेकिन लेकिन एक चीज़ देखने को मिलता है आपकी किताब में कि वो अक्सर वो दुविधा में थे अर्ली पीरियड में कि मैं ये क्या कर रहा हूँ, मेरे पास तो मतलब नौकरी भी नहीं है, महीने के पैसे भी नहीं आते हैं, परिवार के प्रति कुछ मैं कर नहीं पा रहा हूँ, ये सब चीज़ों से वो
नहीं मैं नहीं नहीं मैं ऐसा नहीं ऐसा नहीं है। देखिए शुरू के शुरू के सालों में वो चॉइस तो उन्होंने खुद ही किया, उनके पास ऑप्शंस थे, वो चाहें तो कुछ उनको एक स्टेबल नौकरी मिल सकती थी, और शायद उनके जगह पे पंचानवे या निन्यानवे प्रतिशत लोग जो उनकी जनरेशन के थे वो वही करते।
जी। जी बिल्कुल। शायद शायद करते तो शायद उनकी पॉलिटिकल कमिटमेंट की वजह से वो उसी में रहे।
कमिटमेंट एक एक तो वो था कि उनको एक ये था कि भाई हम ही संघ परिवार की जो साइकोलॉजी थी उस समय, उनको लग रहा था कि कांग्रेस जो है वो बहुत ज़्यादा प्रो मुसलमान है और ऑलरेडी हमने इस, इस जो ये जो सोने की चिड़िया है उसके दो इन्होंने पंख काट दिए हैं और, और इनके हाथ में छोड़े तो फिर तो ये पूरा भारत गंवा देंगे। तो उन जो मैं उनकी साइकोलॉजी की बात कह रहा हूँ, वो सच्चाई से हो सकता है थोड़ा दूर हो, लेकिन इनकी साइकोलॉजी थी कि भारत का जो हृदय है, जो सोल है, वो हम ही सिर्फ बचा सकते हैं। और ये चीज़ बार बार की जो है
नहीं, यही चीज़ें जो है हम गोलवालकर के उस समय के बयानों में देखते हैं, तो जो बयान जो गोलवालकर दे रहे थे तो उस
वो बिल्कुल। देखिए वो उसमें हो उसमें मैं आपको एक सेकंड डिस्ट्रैक्ट करना चाहूँगा उसमें। उसमें हमेशा ऐसा सही बात है कि उसमें कई लो मोमेंट्स भी थे, और चूंकि उनकी हालत इतनी ख़राब थी, गवर्नमेंट से इतना अटैक हो रहा था, तो उनके पास फाइनेंशियली दे वर स्ट्रगलिंग, तो वो सब समस्याएं थी।
हम्म।
लेकिन अगर आप Vajpayee की बात करें, पर्सनली बात करें, तो मुझे नहीं लगता है उनको उन दिनों पैसे का इतना लोभ वो कुछ भी था। उनको पहली बार ये हिट किया होगा ऐसा मुझे लगता है जब उनके पेरेंट्स का देहांत हुआ, और वो बहुत ही मतलब चूंकि उन दोनों को कैंसर था, लास्ट स्टेज पे डिटेक्ट हुआ।
हम्म। ट्रीटमेंट नहीं करा पाए।
हाँ, माँ का तो, पिता का तो कम से कम चलिए पता चला तो हॉस्पिटल में वो भर्ती भी करा दिया, माँ तो घर पे ही रह गई, उनको उनको चिकित्सा नहीं मिली और सबको, और उनको लग गया था कि दो कि पहले पिता का देहांत हुआ फिर माँ का देहांत हुआ, तो वो उससे उनको बहुत एक जो है उन उस समय उनको पहली बार हिट किया होगा कि कि क्या पता मैं अगर पहले कुछ कर लेता, लेकिन तब तक वो बहुत आगे जा चुके थे, तब तक वो सेलिब्रिटी बन चुके थे, एक एक चुनाव लड़ चुके थे और एक छोटे मोटे एक एक सेलिब्रिटी के रूप में उभर चुके थे और जैसा कि एक डेढ़ साल के बाद तो वो सफल भी हो गए संतावन में।
हाँ। जी जी। आपने चुनाव का ज़िक्र किया, थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ। चुनाव के मतलब डायरेक्ट संघ के पत्र पत्रिकाओं में काम कर रहे थे, लिख रहे थे, संपादक थे, उसके बाद से jan sangh में कैसे एक्टिव होते हैं, वो किस तरह से फैसिलिटेट होती है, कौन लोग लेके आते हैं उनको?
देखिए ये ये स्लो एंड ग्रेजुअल था। हो सकता है उनकी पॉलिटिकल एम्बिशन पहले से भी हो। मुझे याद है कि जब वो पहली बार चुनाव लड़ रहे थे पचपन में तो उनके पिता का एक हाँ जी बिल्कुल लखनऊ बाई इलेक्शन तो उनके पिता जिनको कैंसर पहले तब तक था लेकिन डिकोड नहीं उनको डायग्नोज नहीं हुआ था तो उनको लग रहा था उनको पेट में कोई प्रॉब्लम उनको गैस्ट्रिक कैंसर था बेसिकली तो उन्होंने उनको अपने गाँव में जाके उनको लग रहा था कि जलवायु थोड़ा अच्छा मिले तो वहीं ठीक हो जाए क्योंकि उनको लगा नहीं था कुछ उसमें सीरियस है।
हम्म ये जो बाई इलेक्शन की बात कर रहे हैं, हाँ, लखनऊ बाई इलेक्शन, हाँ हाँ, हम्म हम्म
तो वो अर्ली 55 में इलेक्शन से एक महीने पहले अपने पुत्र को जो Atal Bihari Vajpayee को लिख रहे थे कि कुछ तो एम्बिशन रहा वो लिख रहे थे कि जिस तरीके से हम लोग साथ साथ कानपुर में पढ़ाई कर रहे थे ऐसा भी कोई दिन आ सकता है जो हम हम तुम साथ साथ चुनाव भी लड़ें तो बाप बेटे तो दो तो, तो थोड़ा तो एम्बिशन रहा होगा।
हम्म थोड़ा तो परिवार में एम्बिशन था ही और वो परकुलेट किया होगा नीचे।
बिल्कुल बिल्कुल लेकिन लेकिन लेकिन
हाँ,
लेकिन एक तो पहली बात jan sangh के पास 52 में पैसे नहीं थे बहुत रिसोर्सेज की कमी थी तो बहुत सेलेक्टेड लोग ही लड़ पा रहे थे वो भी अपना पैसा डाल के या तो अपर कास्ट लोग होते थे जिनको नेहरू के हिंदू कोड बिल से प्रॉब्लम था या कुछ छोटे मोटे राजा महाराजा थे वो भी
नहीं अपर कास्ट तो ये तो ये भी ब्राह्मण थे, लेकिन इनका पैसा नहीं था।
हाँ नहीं, नहीं मैं कह रहा हूँ उसमें जो जमींदार टाइप के लोग थे जिनको डर था कि हमारा ज़मीन हमारी ज़मीन चली जाएगी या जो एक वो था इनके पास रिसोर्सेज नहीं थे।
हाँ, हम्म
हुआ ये कि मुझे लगता है कि उन्नीस सौ तिरपन में जब श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी की डेथ हो गई उसके बाद jan sangh में काफ़ी कंफ्यूजन था।
हम्म
संघ परिवार को भी पता नहीं चल रहा।
हाँ, बहुत पावर स्ट्रगल हुआ बहुत लंबा टाइम, बिल्कुल।
सक्सेशन स्ट्रगल हुआ टूटते टूटते पार्टी बच गई। तो उस दौरान इनको दीनदयाल उपाध्याय ने चूँकि देखा इनमें पोटेंशियल देखा तो उन, इनको उन्होंने पार्टी में ले लिया और पहली बार तभी वर्किंग कमेटी के मेंबर बनते हैं which is इसलिए मैं ये भी लिखा है कि ये भी एक मिथ है कि वो फाउंडिंग मेंबर थे jan sangh के वो फाउंडिंग मेंबर में नहीं थे वो तिरपन में पहली बार उसकी वर्किंग कमेटी के मेंबर बने।
हाँ, नहीं नहीं था,
और फिर उसके बाद चूँकि वो करिश्मेटिक थे वो बहुत ट्रैवल कर, अच्छा बोलते थे तो सबको लगा अब जैसे ये मतलब उस टाइम में एक बहुत ही सटीक उदाहरण शायद ना हो लेकिन एक मोमेंट आता है जब आपको लगता है किसी के अंदर पोटेंशियल है।
वो बोलते थे, अच्छा बात। हम्म
जैसे 2016 में कुछ समय के लिए एक बहुत ही ये बहुत ही सटीक सा उदाहरण नहीं है तो मैं उस पर झूलूँगा नहीं लेकिन जैसे कन्हैया के बारे में लोग कहते थे कि इसमें कुछ तो बात है कि एक स्ट्रीट स्मार्टनेस भी है बोल भी लेता है थोड़ी मिठास भी है तो इसमें पोटेंशियल है कि शायद क्या पता ये आगे जाके बड़ा नेता बन सकता है।
हम्म हम्म
तो उसी तरीके से उस समय में वो बात चलती थी कि अटल जी लिख लेते हैं और इतना अच्छा बोल लेते हैं।
अटल के बारे में बोल लेते हैं, कवि हैं, भाषा पे अच्छी पकड़ है।
बिल्कुल। बिल्कुल और जब वो 55 के चुनाव में जब उनको अच्छे ऐसे वो ती, थर्ड तीसरे पायदान पे आए अच्छे ट्वेंटी एट अट्ठाईस परसेंट उसको उनको हाँ।
हाँ, लेकिन वोट उनको ठीक ठाक मिले थे,
वोट मिला तो उसके बाद सबको लगा कि यार ये अब लखनऊ जैसी कंस्टिट्यूएंसी में अट्ठाईस परसेंट ला सकता है तो इसीलिए उनको
जो कि jan sangh के लिए मतलब अच्छा परफॉर्म करना बहुत मुश्किल था लखनऊ का मामला।
बहुत मुश्किल था बहुत मुश्किल था।
लेकिन वो एक इज्जतदार हार थी उनकी तो उसके कारण ये तय हो गया था कि वो एक, एक उनको लड़ाया जाएगा।
जी।
और देखिए कि 57 में वो इतने डेस्परेट थे कि उन्होंने उनको तीन जगह से लड़ाया विच इज़ यूनिक मैंने आज तक फिर मैंने तो नहीं सुना है कि किसी को तीन जगह से लड़ाए।
तीन।
दो जगह से सुन से सुनते हैं हम लेकिन तीन जगह से कोई अगर किसी को लड़ाता है it's a sign of
हाँ मतलब कभी स्पेसिफिकली सर्च नहीं किया कि तीन जगह से लड़ने वाले और कोई थे या नहीं थे।
जी मैंने तो किया भी है मुझे कभी मिला नहीं उस तरीके से।
ओके।
मतलब इसका कोई डेटा कहीं पे एग्जिस्ट नहीं करता है लेकिन ये ज़रूर दिखाता है कि वो कितने डेस्परेट थे उनकी कितनी इच्छा थी।
और वो भी तीन कॉन्स्टिट्यूएंसी बिल्कुल अलग अलग उत्तर प्रदेश के तीन अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी
हाँ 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 उनका था कि किसी भी तरीके से ये एक से तो जीत ही जाए ताकि हमारी जो है पार्लियामेंट में थोड़ी सी वो एक कोई उनको ये वो जीत गए।
जी। और अल्टीमेटली जीत के आते हैं। पार्लियामेंटेरियन के तौर पे इमीडिएटली उनका इम्पैक्ट क्या होता है?
देखिए शुरू में तो वो थोड़ा सा स्ट्रगल कर ही रहे थे लेकिन उनका इम्पैक्ट और वो खिंचातानी उन्होंने शुरू कर दिया था। शुरू में बहुत मतलब अच्छा बोलते थे तीखा अटैक मारते थे नेहरू पे और सरकार की नीतियों पे।
हम्म।
लेकिन फिर भी इनको दो साल लग गए उस उस लेवल पे पहुँचने में कि इनकी इनकी बात पहुँच नहीं पाती थी क्योंकि इनकी इनकी जो आ, संख्या थी वो बहुत कम थी।
हम्म।
सिर्फ़ सिर्फ़ तीन चार लोग हुआ करते थे उस समय में।
जी।
तो वो लोग पीछे बैठते थे कोई ध्यान नहीं देता था। कभी कभी इनको लगता था कि मैं, मैं मैंने तो आज इतना अच्छा भाषण दिया मीडिया कभी कभी कवर नहीं करता था कभी तैयारी हो weeks were spent in the preparation लेकिन उनको मौका नहीं मिल पाता था।
इनको इनको समय नहीं मिलता होगा। जी।
तो वो वो खुंदक रहती थी। लेकिन ऐसा हुआ कि 59 में ऐसा हुआ कि जब चीन वाला जो सवाल आया तो इन्होंने वो सब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि सट्टाही के तरीके से वो हमेशा कहते रहते थे कि मतलब नेहरू को कि आप ऐसा कीजिए आप आप ऐसा कीजिए।
हम्म।
तो इस बार उन्होंने जो है वो व्हाइट पेपर डिमांड किया। और चूँकि तब तक इनके नेहरू के साथ थोड़े से रिलेशनशिप सुधर भी रहे थे और ये नेहरू की महानता भी कही एक तरीके से कि उन्होंने इतने एक यंग जो उनसे आधी उम्र के थे और उनका कोई स्टेचर नहीं था, उनकी बात भी मानते हुए उन्होंने व्हाइट पेपर रिलीज़ किया, जिससे उनको बाय the बहुत डैमेज हुआ।
पार्लियामेंट है बिल्कुल। हम्म।
उसके बाद हर चीज़ पब्लिक हो गई और चूँकि डिप्लोमेसी में होता है कि जब चीज़ें पब्लिक हो जाती है वो बहुत अच्छा नहीं होता है क्योंकि फिर आप नेगोशिएट नेगोशिएट नहीं कर पाते हैं, वो जो पावर जो है बैकरूम वाला वो चला जाता है। उसको लेके उस चीज़ से 1959 में जो है वो उनको इनको नेशनल सेलिब्रिटी बना दिया क्योंकि उस चीज़ को लेके सब चकित हो गए कि अरे भाई वाकई चीन ने हमारी इतनी ज़मीन हड़प ली है।
कि वाकई मतलब अटल बिहारी Vajpayee के इनिशिएटिव पे, तीखे सवाल पे नेहरू सरकार को कदम अपने मतलब घुटने टेकने पड़े और वाइट पेपर जारी किया।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। इसको उन्होंने सेलिब्रेट किया। इसके उन्होंने ईयर एंड में देखिए आप ऑर्गेनाइजर पंच वो बहुत खुश थे कि हम इतनी कम संख्या होने के बावजूद हमने इतना बड़ा कुछ हासिल कर लिया।
जी।
तो उनके लिए वो अच्छी बहुत बड़ी उपलब्धि थी।
अच्छा ये भी बोला जाता है अक्सर कि मतलब atal bihari vajpayee को अमेरिका भेजने में नेहरू जी ने पर्सनली फैसिलिटेट किया, उन्होंने भेजा। नेहरू और Atal Bihari Vajpayee में बहुत अच्छे रिश्ते थे। इन सब चीज़ों के बारे में ज़रा बताएँगे आप?
रिश्ते देखिए उन उनके रिश्ते शुरू में बहुत अच्छे नहीं थे।
जी।
पहली बार मैंने लिखा है, इसका ज़िक्र किया है कि पहली बार जब वो पार्लियामेंट में जाते हैं उन्होंने पहले दिन ही अटैक अटैक कर दिया नेहरू के ऊपर। उन्होंने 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 कहा कि आपकी डोमेस्टिक पॉलिसी भी आपकी ख़राब है, आपकी नहीं चल रही है, आपको कुछ पता नहीं चलता है कि आपका हर चीज़ में जो आंसर है वो नेति नेति होता है कि ये भी नहीं और वो भी नहीं, कि हम कश्मीर वापस लेंगे पाकिस्तान से नहीं, क्या हम उनको दे देंगे नहीं, हम क्या करेंगे गोवा में हम सत्याग्रह करेंगे नहीं, गोवा में पुलिस एक्शन लेंगे तो नहीं, तो आपका उत्तर क्या है, आपको किसी चीज़ पर क्लैरिटी क्यों नहीं है? और नेहरू जो है वो, वो बुरा मान गए, क्योंकि अगले दिन उन्होंने कहा कि ये थोड़े एक बाजारू किस्म के नए नेताजी आए हैं, ये अभी भी इलेक्शन मोड में है, इनको चुनावी मैदान में और, और पार्लियामेंट में फ़र्क मालूम नहीं पड़ता है। तो एक तीखी उस तरीके से इनकी शुरुआत हुई और काफ़ी समय तक माइंड यू वो वैसा रिलेशनशिप रहा। 58 में जब ये कश्मीर जाते रहते थे बीच बीच में वहाँ पे थोड़े भड़काऊ भाषण वाषण देते थे, तो नेहरू ने को जब पता चला कि ये जाते हैं तो वो बहुत गुस्सा हुए।
भाषण देते थे।
उन्होंने कहा कि यार ये बहुत ही is highly objectionable person, और उन्होंने सबको सचेत किया, जम्मू कश्मीर में की सरकार को भी लिखा, अपने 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 यहाँ भी लोगों को बताया कि नहीं, I don't want people like Vajpayee to be given allowed a permit to visit Kashmir. लेकिन धीरे धीरे मेलो भी हुए। हुआ ये कि देखिए फॉरेन पॉलिसी के मामले में चूंकि संघ परिवार को ज़्यादा पकड़ नहीं थी, तो वो काफ़ी कुछ Vajpayee खुद ही तय करते थे। और ऐसे होते होते उस क्रम में ये हुआ कि शायद उनकी एक्वेंटेंस बढ़ी पंडित नेहरू के साथ, और शायद उनको लगा भी कि भाई अब जो है होना चाहिए, तो कई चीज़ें नेहरू की सही भी थी, तो वो धीरे धीरे वो एक्सेप्टेंस की, तो उन्होंने तारीफ की और तब जाके जो है थोड़ा सा है जो है एक म्यूचुअल एक एक अफेक्शनेट रिलेशनशिप भी समय के साथ हो गया।
इतना ज़्यादा क्रिटिकल नहीं होना चाहिए।
और उसी क्रम में जो है दोनों ने एक दूसरे की बात में मदद भी की। ये बात सही है कि नेहरू ने उनको अमेरिका भेजने में उनके मदद की, ऐसे उनको बाय the way उनको अमेरिकी सरकार से भी न्योता था कि आप जो इलेक्शन हो रहा था कैनेडी निक्सन का 1960 का, वो देखने के लिए, और, और वहाँ पर लेबर यूनियन कैसे फंक्शन करती है वो देखने के लिए भी उनको न्योता था।
वो देखने के लिए बुलाया था हाँ। जी।
तो और साथ में ही चूंकि वो यूएन सेशन के साथ कोइंसाइड कर रहा था, तो
तो नेहरू ने कहा कि आप हमारी तरफ़ से भी चले जाइए।
he passed on a word to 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 his people in in New York कि इसका थोड़ा ख्याल रखना, इसको थोड़ा मिला विला देना लोगों से। तो
तो उसे मतलब जाके दुनिया में मतलब एक्सपोजर मिला और अमेरिका में जाके अलग अलग लोगों से मिले।
हाँ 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 बिल्कुल। और देखिए इन्होंने भी नेहरू की मदद की। उन्नीस सौ बयासठ की जो लड़ाई हुई उसमें Vajpayee बहुत कम लोगों में से थे, he was one of the very few people in opposition जिन्होंने कहा कि ऐसे बुरे वक्त में हम प्रधानमंत्री का साथ देते हैं।
जी।
एट अ टाइम जब उनको हर कोई उनकी टांग खींचना चाह रहा था, हर कोई आचार्य कृपलानी से लेके कई सारे लोग ऐसे थे जो कह रहे थे कि नहीं आप गद्दी छोड़िए, आपसे नहीं हो पाएगा। तो Vajpayee का कहना था कि यार ऐसे समय में अभी अभी उनको इतनी मेजोरिटी मिली है और युद्ध के बीच में किसी प्रधानमंत्री को बोलो कि वो ऑफिस छोड़ दे, तो ये सब चीज़ें, ये जेस्चर्स हैं जो शायद नेहरू को भी अच्छे लगे होंगे। तो पर ऐसा नहीं है, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि उस कारण से उन्होंने ये कह दिया हो कि ये प्रधानमंत्री बनेंगे, ये सब बहुत ही फिजूल बात है। उन्होंने ऐसा कभी नहीं कहा था, इसके कोई एविडेंस नहीं है। ये सब डिप्लोमेटिक क्वार्टर्स
खैर ये सब चीज़ें तो मिथ मिथ परपेचुएट होती हैं परपेचुएट होती है हाँ वो सब वो सब चीज़ें धीरे धीरे अल्टीमेटली गॉसिप्स को जो अल्टीमेटली सच मान लिया जाता है।
डिप्लोमेटिक क्वार्टर्स की, ब्यूरोक्रेटिक क्वार्टर्स की जो गॉसिप थी, हाँ नहीं नहीं, लेकिन लेकिन नीलांजन जी बहुत जरूरी है ये सब डिमिस्टिफाई करना। होता ये है कि ये जो है किसी डिप्लोमेटिक ब्यूरोक्रेटिक क्वार्टर से निकल के ये मिथोग्राफर्स के पास चली जाती है, जो पत्रकार कई सारे जो बहुत ही
बिल्कुल। आजकल तो वही history बन जा रही है।
हाँ मतलब किसी ने कुछ बोल दिया, वो अब वो पहले अखबार में चला जाता है, अखबार से वो किताबों में चला जाता है और किताबों से and this is worse the worst thing is किताबों से वो विकीपीडिया पर चला जाता है, कोरा पर चला जाता है और वो इतिहास बन जाता है। तो एक समय जो चीज़ पूरी मिथ थी वो पूरी जनता में स्टैब्लिश हो जाती है। To the to the extent कि मुझसे लोग पूछते थे कि उन्होंने ऐसा कहा, जब मैं कहता था कि नहीं इसका कोई एविडेंस नहीं है, तो लोग कहते तुम्हें कैसे पता कि ऐसा तो या देखो इसने ऐसा कहा है, यहाँ पे लिखा हुआ है। तो उनको ये बात सच है कि उन जहाँ से एक आम अगर मेरी तरह या आपकी तरह लोग हैं जो किताब नहीं पढ़ते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं, not everybody can even afford books जो भी है, तो लोग आजकल हर कोई विकीपीडिया या कोरा का सहारा लेता है।
जी।
तो मेरा एक एलिमेंट इस किताब में ये भी था कि मैं उस चीज़ को जो मिस इन्फॉर्मेशन है,
उसको भी कैसे डिबंक करें, उसको कैसे, हाँ।
बिल्कुल वो बहुत बहुत ज़रूरी है। नहीं तो फिर तो मतलब अभी अब सुदर्शन जी तो कहते थे कि गांधी जी ने गांधी जी को गॉडसे ने नहीं मारा, किसी और ने आके पीछे से गोली मार दिया। तो देखिए दो चीज़ें हैं, एक तो इंटरप्रिटेशन है और एक फैक्ट है। ठीक है, गांधी जी की जो हत्या हुई वो किस क्यों हुई और किस सिचुएशन में हुई, हम वो डिबेट कर सकते हैं। ठीक है कि उस समय माहौल ऐसा हो गया था कि कोई भी आके मार सकता था, ऐसा हो सकता है कि गॉडसे ने किसी और ने कर दिया होता, या फिर उनका फास्ट सही था या नहीं, हम we are free to debate all of those things, but हम हमें इस चीज़ की आज़ादी नहीं है कि हम ये डिबेट करें कि गॉडसे ने गोली मारा कि नहीं मारा, वो फैक्ट है।
जी। right. जी, वो तो फैक्चुअली एस्टैब्लिश्ड है।
हाँ, तो कई बार ऐसा होता है, जैसे सुदर्शन ये कहते थे कि नाथूराम गोडसे ने गोली नहीं मारा, उनको गोली तिरछे लगी थी, इधर से लगी थी, उधर, तो मतलब वो जो उस तरीके के मिथ्स हैं। तो मुझे लगता है कि कम से कम हम लोग जो है,
ये बात अलग है कि उस समय जब ये बोलते थे सुदर्शन जी, तब उन लोगों लोग उन, उनकी बातों का यकीन नहीं करते थे, विश्वास नहीं करते थे, लेकिन वही है कि आगे वक्त में चल के वही तथ्य बन जाता है, वही इतिहास बन जाता है।
लेकिन फिर वही होता है ना।
एक थोड़ा डिफरेंट एस्पेक्ट पे बात करें, जब एमपी बन के आते हैं सत्तावन में पहली बार, तो jan sangh बहुत छोटी पार्टी है, लेकिन आ, आप बता रहे हैं कि उनके रिसर्च में मतलब उनका जो पार्लियामेंट्री इंटरवेंशंस होते थे उसमें एक सर्टन अमाउंट तैयारी दिखती थी।
जी।
उसके पीछे मूल कारण एक बहुत लंबे कई कई दशक तक चलने वाला एक जोड़ी का मतलब निर्माण, मतलब शुरुआत Atal Bihari Vajpayee, लाल कृष्ण advani.
जी जी बिल्कुल।
मुझे याद है कि मतलब लेट नाइनटीन एटीज़ और अर्ली नाइन्टीज़ में जब हम लोग भारतीय जनता पार्टी को कवर करते थे तो उनके जो यंग जो लोग हमसे इंटरेक्ट करते थे, बड़े नेता तो रोज़ इनफॉर्मली इंटरेक्ट नहीं करते थे, लेकिन वो लोग कहते थे कि हमारी पार्टी में खासियत यह है कि हमारे यहाँ एक मयान में दो तलवारें हैं। तो दो तलवार हमेशा थे नहीं, तो जरा हम इस, क्योंकि एक एक हायरार्की थी उनमें, मतलब क्लियरली एस्टैब्लिश्ड, तो इसके बारे में जरा बताएंगे। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लव हेट राइवलरी, बहुत सारे एलिमेंट्स थे लाल कृष्ण advani और Atal Bihari Vajpayee के रिश्ते के बारे में, जरा इसको समझाएंगे जरा।
देखिए नीलंजन जी, इसके बारे में हम बात कर लेंगे तो तीन चार घंटे लग जाएँगे, लेकिन इसमें इसमें इसमें, इसमें मैं दो तीन चीज़ें कहना चाहूँगा कि advani जी की जो ये छवि है कि एक कट्टर हिंदू नेता की, वो छवि जो है वो बनी 1990 में बनी, ठीक है, और उससे पहले ये छवि नहीं थी।
जी। जी। हाँ। जी। बिल्कुल। जा।
अगर आप देखें तो बलराज मधोक को आप ऐसे लॉर्ड माउथ लोग कहते हैं, लेकिन उन्होंने अपनी मेमोर में उनको जिक्र किया है बोनलेस वंडर कह के कि उसके पास ना ओरिजिनल आइडियाज़ थे और ना ही उसकी मुंह खोलती थी, ऐसा उन्होंने उनका ये डिस्क्रिप्शन है।
हम्म। advani के बारे में।
हाँ, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बल, बलराज मधोक कह रहे हैं advani के ऊपर, और बलराज मधोक हमेशा अटैक करते हैं Vajpayee को, उन्हीं को वो कहते हैं।
हाँ, advani के बारे में। जी। जी। उन्हीं से राइवलरी थी।
हाँ
जब स्प्लिट होता है jan sangh में, जब उनको एक्सपेल किया जाता है, तब उन्हीं से झगड़ा था।
बिल्कुल बिल्कुल। तो जी, तो ये ये बोनलेस वंडर से जो हिंदू हृदय, कट्टर हिंदू हृदय सम्राट का जो उनका जो उनका जो उनकी जो जर्नी है, ये ये थोड़ा समझने के लिए हमारे पास पूरा समय नहीं है, लेकिन हाँ उसकी वो है कि वो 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 जो वो जब आए उधर से, वो अच्छे परिवार से आया थे लाल कृष्ण advani, एरोप्लेन पे जी एरोप्लेन पे चढ़ के भारत आए थे वो, ऐसा नहीं उनके घर में किसी की हत्या हुई थी, लेकिन हाँ उनकी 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 भी जो जीवन थी वो कठिन थी।
जी। जी हाँ, उनके तो पिता बिजनेस, हाँ बिजनेस में थे वहाँ के, हाँ हाँ बिल्कुल।
वो वो अपनी मेमोर में उन्होंने जिक्र किया है कि एक बार वो तालाब में नहा रहे थे राजस्थान में जब प्रचारक थे कोटा में, और अचानक से उसमें सांप निकल के आए, तो मैं वो थोड़ा सा वो क्रीपी लगता है, और आप देख समझ सकते हैं कि कोई अगर शहर का लड़का हो, एक अच्छे कन्वेंट एजुकेटेड लड़का हो, उसके लिए ये मुश्किल रहा होगा।
जी। हम्म।
तो बहरहाल वो वहाँ से
नहीं, उनके कल्चर में, उनकी पर्सनालिटी में रस्टिक एलिमेंट कभी दिखा नहीं, जिस तरह से अटल जी के पर्सनालिटी में एक रस्टिसिटी थी।
जी जी बिल्कुल जी, क्योंकि वो गांव से आते थे वो, जबकि ये तो कराची में
हाँ जी, वो बहुत देर तक, वो बहुत देर तक वो समझ, वो दिखता था।
जी बिल्कुल बिल्कुल। तो श्री advani का जो सफ़र है वो वो वहीं से कोटा से शुरू हुआ, और वो वहाँ से उस टाइम में, पता नहीं आपको मालूम है या नहीं, वो और चूंकि उनको हिंदी नहीं आती थी उस समय, उनको उस समय उन, वो थोड़ी बात की बात है, उनको हिंदी नहीं आती थी, लेकिन वो चूंकि पठन पाठन में थोड़ी रुचि थी तो वो, और अंग्रेजी ठीक ठाक लिखते थे, तो वो अंग्रेजी में वो वहाँ से डिस्पैचेज अनसोलिसिटेड भेजते थे, ऐसा मुझे लगता है।
जी। वो हाँ, तो ऑर्गेनाइजर में काम करते दिखते थे और हाँ।
वो अड़तालीस उनचालीस में देखे तो उनके डिस्पैचेज ऑर्गेनाइजर में आपको मिलने शुरू हो जाते हैं।
हम्म। जी।
लाल कृष्ण advani
तब तब तो मलकानी एडिटर थे,
मलकानी जी एडिटर रहे होंगे उस समय जी। तो वो लिखते थे, फिर बाद में जब संतावन में जब Vajpayee एमपी बने तो इनको बुला लिया गया, दिल्ली बुला लिया गया, और एक तरीके से एक असिस्टेंट कह लें या उनको जो मदद के, हाँ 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 तो साथ में रहते थे।
एमपी बने, पार्लियामेंट्री रिसर्च के लिए या जो भी हाँ।
तो तब से जो है, और ये बावन में मिले थे पहली बार, advani ने अपनी मेमोर में उसका भी जिक्र भी किया है, और संता और संतावन में वो आ गए दिल्ली, और तब से ये लोग साथ में ही थे, तो तब से वो घनिष्ठ मित्र बन गए थे।
जी।
तो वो एक फेज चला, और धीरे धीरे ये भी क्वाइटली, ये हमेशा ये पर्दे के पीछे ही रहने वाले थे, लेकिन ये भी आगे बढ़ रहे थे। फिर वो आगे जाके ऑर्गेनाइजर के एडिटर बने, जैसा आपने कहा, दिल्ली jan sangh के चीफ बने, फिर वो दिल्ली मेट्रोपॉलिटन काउंसिल में भी हेड थे तो धीरे धीरे आगे बढ़ रहे थे।
हम्म। बिल्कुल। फिर पार्टी प्रेसिडेंट बनते हैं jan sangh के हाँ।
वो वो हाँ पहले एमपी बने सत्तर में फिर पार्टी प्रेसिडेंट बनते हैं तिहत्तर में।
हम्म।
तो तब जाके वो धीरे धीरे जो है वो चौहत्तर पचहत्तर के आसपास वो करीब करीब एक तरीके से जो है वो धीरे धीरे जो है एक समकक्षी हाँ।
हाँ एट पार नहीं हाँ लेकिन तब भी हायरार्की थी सतहत्तर में जनता पार्टी की सरकार होती है foreign affairs minister Atal Bihari Vajpayee बनते हैं ये आईएनबी बनते हैं जो हायरार्की में नीचे था।
जी बिल्कुल। बिल्कुल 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 बिल्कुल। जो मिड एटीज में वो इक्वल्स हुए और 89 और 92 का वो बस तीन साल का फ़ेज़ था जब वो Advani towered over Vajpayee I would say.
हाँ। जी बिल्कुल।
फिर से 92 के बाद तो फिर से Vajpayee उनको चूँकि वो जेल चले गए थे और फिर जैसा वो क्रम चला उसमें Vajpayee का क्लॉट धीरे धीरे बढ़ता गया बिरानवे के बाद और चौरानवे पंचानवे तक तो खैर वो उनको वापस जो है वो दे दी गई, वो लंबी कहानी है।
हाँ उनको तो हाँ।
लेकिन हम फिर अभी अभी हमारे पास समय नहीं, हम उसमें वापस जाते हैं। मैं ये कहूँगा कि advani के जो जो राइज था उसमें थोड़ी उनकी किस्मत भी अच्छी थी क्योंकि तिहत्तर में ऐसे जो विजय राजे सिंधिया थी जिनको राजमाता भी कहा जाता था ग्वालियर की, उन उनकी बात चल रही थी प्रेसिडेंट बनने की और इसी कारण से वो कई सालों तक वो पार्टी को सपोर्ट कर रही थी लेकिन वो मेंबर नहीं थी। तो उन्होंने ज्वाइन किया पार्टी को फॉर्मली और ऐसा था कि ऐसी बात चल रही थी कि वो ही प्रेसिडेंट बनेंगे क्योंकि वो सबसे बड़ी फंडर थी jan sangh की उस समय की among other many other things. कुछ समय उनका परिवार कांग्रेस में भी रहा था लेकिन फिर प्रीवी पर्सेज वाली बातें हुई थी और ये सब हुई थी। लेकिन तिहत्तर तक आते आते हो ये गया था कि jan sangh चुनाव हार रही थी प्रीवी पर्सेज और प्रीवी पर्सेज जो है एक तो लेफ्टिस्ट स्टैंड जो सरकार का आ गया था वो काफी बहुत ही स्ट्रांग था और प्रीवी पर्सेज के मुद्दे पे जो है इकहत्तर में बहुत पिटाई हो गई थी अपोजिशन की। और उसके बाद ये लोग फिर से आपको याद होगा फिर बांग्लादेश का युद्ध हुआ, फिर बहत्तर बिल्कुल बहत्तर में फिर से युद्ध प्लस प्रीवी पर्सेज और लेफ्टिस्ट स्टैंड को लेकर इनकी और और भी बुरी तरीके से पिटाई हो गई।
तो इंदिरा गांधी उतनी मतलब
तो इतनी पिटाई के बाद ये लोग थोड़े घबरा गए, इनको लगा कि शायद ऐसे में एक ओपनली जो है ये थोड़ा सा ये राजा महाराजाओं को वापस जो है एक बैक बैकडोर से जो है पार्लियामेंट में, तो उनको लगा कि ये प्रैग्मेटिक नहीं होगा।
लेना ठीक नहीं होगा।
तो एक कॉम्प्रोमाइज कैंडिडेट के रूप में श्री advani उभरे, क्योंकि वो एक तो वो सिंधी थे और सिंध एकमात्र जगह है इवन अनडिवाइडेड इंडिया में जो भारत में बिल्कुल नहीं है, तो उनका जो है कोई सिंधी वोट बैंक कहीं पे नहीं था, तो उसके कारण किसी को उनसे किसी को शक भी नहीं हुआ, किसी को कोई राइवलरी भी नहीं थी कि advani कभी एक पार्टी का चेहरा बन के उभरेंगे। तो ये ऐसा ये यही जो है ये क्रम, और इसलिए अटल जी को भी कोई उनसे कभी दिक्कत नहीं हुई। अगर आप देखें तो मुझे ये लगता है कि उन दोनों को सच बात यह है जो मिथ है कि जैसे मेरे घर में भी लोग बिलीव करते थे जब मैंने रिसर्च करना शुरू किया कि Vajpayee ने क्या किया, सीधे तो advani ने अयोध्या में जाके रथ रथ लेके गए, ये जो मिथ था।
नहीं लेकिन
लेकिन आप ये देखिए कि उनका करियर देखिए तो मिस्टर Vajpayee जो है वो पहली बार चुनाव लड़ते हैं पचपन में लोकसभा का, advani जी पहली बार लोकसभा का चुनाव लड़ते हैं एटी नाइन में, तो ये चौंतीस साल का फर्क है।
एटी नाइन में।
तो अगर आप देखें कि फेस कौन था पार्टी का, इवन अगर आप जब ये एमपी
हाँ बिल्कुल। नहीं, मुझको याद है लेट सिक्सटीज में नारे लगे थे कि देश का नेता कैसा हो, अटल बिहारी जैसा हो।
बिल्कुल।
सबसे पहली बार दीनदयाल उपाध्याय ने कहीं लिखा भी था कि इस नारे को मैंने सुना है, कई जगह बोला है।
बिल्कुल और, और इवन राज्यसभा में जब advani जी जाते हैं वो सत्तर में जाते हैं तो उसमें भी मतलब कि जबकि Vajpayee 57 से ही थे तो उन दोनों के बीच में अगर मैं कहूँगा उस सेंस में मास लीडर वाले उसमें एक जनरेशन का गैप था जो कि हम लोग
एक चीज़ जो है कि 85 में जब advani पार्टी प्रेसिडेंट बनते हैं तो चूँकि उस समय भारतीय जनता पार्टी का संविधान उसके बारे में अध्ययन बहुत कम होता था, चाहे वो पत्रकारिता की दुनिया में हो या एकेडमिक सर्कल में हो तो किसी को ये पता नहीं था कि वो उनका कॉन्स्टिट्यूशनल बार था कि दो टर्म से ज़्यादा एक आदमी नहीं प्रेसिडेंट रह सकता है।
जी।
वो बाद में उसमें थोड़े बहुत परिवर्तन किए गए बीच के पीरियड में, फिर बाद में बैक टू उसी में वापस चले गए। तो वो एक तरह से होना तय था कि मतलब नेक्स्ट सीनियर मोस्ट को प्रेसिडेंट बनना था और advani के अलावा और कोई नहीं हो सकते थे।
जी बिल्कुल। जी जी।
संयोग की बात है कि उसी समय संघ परिवार में अयोध्या आंदोलन शुरू हो गया और advani को लगा कि मेरे को रिकवर करने के लिए जो मंडल आयोग का जो फैसला था उसको रिकवर करने के लिए यात्रा निकालनी चाहिए और उसके बारे में advani ने काफ़ी डिटेल में लिखा है।
मैं बस एक सेकंड इसमें इसमें ऐड कर देखिए advani जी ने जो लिखा है मैं उसको फेस वैल्यू पे तो मैं नहीं लूँगा शायद आप भी नहीं शायद आप भी नहीं लेते हैं लेकिन मैं उस हाँ हाँ मैं एक चीज़ इसमें कहना चाहूँगा कि 89 के चुनाव में भी वो एकमात्र लोकसभा शायद आपने ध्यान दिया हो या नहीं मुझे नहीं पता 89 का चुनाव एकमात्र चुनाव था जो कि Vajpayee नहीं लड़े अपनी पूरी अपनी पूरी करियर में सिर्फ़ वो एक चुनाव था।
हाँ। हाँ। नहीं, बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं लेते हम लोग। लेकिन वो उनका वर्जन मतलब अगर हम हाँ। हाँ। जी। जी।
और लेकिन उसमें भी उससे पहले और उसके बाद भी अगर advani जी से ये पूछा जाता था कि भाजपा का अगर कभी सरकार बनी तो कौन होगा तो वो Vajpayee की बात करते थे।
कौन होगा तो अटल बिहारी? हाँ बिल्कुल।
तो ये जो उन्होंने ये जब वो जब तक वो रथ लेकर नहीं गए तब उसके बाद जो है वो जो
वो गोल्डन पीरियड था advani का सितंबर 1990 से लेके 90 दिसंबर 92 तक।
बिल्कुल दिसंबर जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
उसके बाद जब वो वहाँ पे माता टीला के रेस्ट हाउस में उनको अरेस्ट करके रखा जाता है, उसके बाद क्लियर हो गया कि इससे आगे इस छवि के साथ advani भारतीय जनता पार्टी को आगे और नहीं बढ़ा सकते।
बिल्कुल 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 और और even though Vajpayee did not like to talk about it लेकिन उनको उस चीज़ से
लेकिन Vajpayee को ऐसा नहीं कि कि अयोध्या आंदोलन से प्रॉब्लम था, बिल्कुल नहीं।
नहीं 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 बिल्कुल भी नहीं, नहीं वो तो वो तो वो तो खैर एक दूसरा सवाल है पर मैं एक कुछ और कह रहा था कि इक्यानवे में जब उनको जब नहीं बनाया गया पार्टी का चीफ लोकसभा में तो उस चीज़ को लेके उन्होंने पब्लिकली तो कुछ नहीं बोला हो बहुत लेकिन अंदर ही अंदर वो बहुत जी।
जी। जी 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 बिल्कुल। Leader of opposition leader of opposition Atal Bihari Vajpayee को नहीं बनाना अंदर। हाँ, और मुझे याद है कि जब advani ने कहा था कि हम लोग we are the government in waiting, और उसके बाद अटल जी को उस समय मतलब हम पार्लियामेंट रिपोर्ट करते थे तो उसी दिन अटल जी से मुलाकात हुई थी, तो भाई आप गवर्नमेंट इन वेटिंग हैं, तो कि उन्होंने व्यंग में कहा कि हम उस गवर्नमेंट में कहाँ होंगे, मतलब कहा था उन्होंने, मतलब ही let his displeasure known very well, you know, ये उनकी खासियत थी कि एक आखिरी सवाल आपसे, Atal Bihari Vajpayee के बारे में बहुत कुछ लिखा गया है, एक चीज कभी लिखा नहीं गया था आपके पहले, दबे स्वरों में कहा जाता था।
जी जी। जी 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 बिल्कुल।
दो चीजें, एक तो उनकी जिंदगी में मिसेस कौल का एग्जिस्टेंस एक बहुत ही पिक्यूलियर एक किस्म का मतलब हिंदुस्तानी परिवार के कॉन्टेक्स्ट में बोले पिक्यूलियर वर्ड इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, एक अननेचुरल सा किस्म का एक रिश्ता। दूसरा था उनका जो संघ परिवार के अंदर बिल्कुल प्यूरिटन माना जाता है, उनको थोड़ी बहुत मतलब हम लोग तो जब यंग रिपोर्टर्स थे तो हम लोगों ने कई सारे Vajpayee जी के निकनेम भी सुने थे, जो लोग थोड़ा डिस्पैरेजिंगली संघ परिवार के अंदर, भारतीय जनता पार्टी के अंदर बोलते थे अजीब अजीब नाम लेते थे। बेसिकली उनका थोड़ा बहुत जो है भांग के बारे में जो शौक था शराब के बारे अच्छी अंग्रेज़ी शराब के बारे में उनका कहा जाता था, लेकिन कभी लिखा नहीं। तो डायरेक्ट सवाल ये कि जब आपने मिसेस कौल उनके पर्सनल रिश्तों के बारे में और उनके पर्सनल हैबिट्स के बारे में जब आपने वेंचर आउट किया तो आपने क्यों किया और क्या उनकी पर्सनल निजी ज़िंदगी ने उनकी राजनीति पर कभी कोई इम्पैक्ट डाला?
इसको मैं धीरे धीरे इस, इस, इसको मैं टैकल करूँगा।
जी जी।
पहली चीज़ मैं नहीं मानता हूँ कि ये अननेचुरल था। देखिए पर्सनल प्राइवेट लाइफ जो है वो किसी के भी जीवन का एक बहुत ही अहम हिस्सा होता है।
जी।
और हम पब्लिक में अगर कोई अगर कोई तंदुरुस्त नज़र आता है तो इसका मतलब ये है कि प्राइवेट लाइफ में वो सेटिस्फाइड है।
हम्म।
उसकी जो इमोशनल लाइफ है किसी ने कहा था कि you know the final result of all ambition is to go back to a happy home. तो मैंने शुरू में ही मेरा वो फ्रेमवर्क हमेशा ऐसा था कि मैं उसके बारे में लिखूंगा, पर चूंकि इस केस में थोड़ी कॉम्प्लेक्सिटी ये थी कि एक मेजर ही सिर्फ ये कॉम्प्लेक्सिटी थी कि उनकी शादी नहीं हो पाई थी due to a variety of reason, जिसमें मतलब अभी हमारे पास वो समय नहीं है वो जिक्र करने का, तो बस सिर्फ इतनी सी बात थी।
जी।
और तो मतलब चूंकि वो लाइफ लॉन्ग पार्टनर्स थे, जब उनकी उन, जब उनका देहांत हुआ तो उनकी बेटी जो है उन्होंने उनको जो फ्यूनरल पायर,
जी, आपने तो मतलब डायरेक्टली लिखा है कि जो बेटी थी वो उन्हीं की बेटी थी।
हाँ वो बेटी थी उनकी, उन्हीं की बेटी थी।
हाँ।
तो जब वो नेशनल टीवी पे पूरी पूरी दुनिया ने देखा कि वो उसको वो आ, चिता को आग दे रही हैं, तो फिर ऐसे में हम मतलब कब तक हम झूठ बोलते रहेंगे अपने बारे में?
जी।
तो मतलब मतलब what kind of nation are we कि मतलब इतनी बेसिक सी चीज़ के बारे में। और इन एनी केस जब तक मैंने लिखना शुरू किया उन तीनों जो लोगों के बारे में जो मैंने लिखा है उनका देहांत हो चुका था।
जी।
तो मुझे लगा कि नहीं लिखना भी बेवकूफ़ी होगी, लेकिन मैंने सिर्फ इसके बारे में 400 पेज में 5 पेज ही पन्ना ही है इसमें।
नहीं, हम उम्मीद करते हैं कि आपके सेकंड वॉल्यूम में कुछ और डिटेल्स आए, क्योंकि क्योंकि जो उनके जो फॉस्टर सन इन लॉ हैं वो बहुत ही कंट्रोवर्शियल फिगर के तौर पे रंजन भट्टाचार्य उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2004 के बीच में मतलब बहुत ही कंट्रोवर्शियल फिगर के तौर पे इमर्ज करते हैं जब अटल जी प्रधानमंत्री होते हैं।
हाँ वो है, वो इसलिए हाँ। जी जी जी।
तो हम उम्मीद करेंगे कि उसके बारे में और भी डिटेल्स पढ़ने को मिले हमको।
जी बिल्कुल।
आ, बात तो आपसे और बहुत लंबी करने की इच्छा है, लेकिन अभी हमको थोड़ा सा इसमें पॉज का बटन दबाना पड़ेगा क्योंकि वक्त काफ़ी हो चुका है।
जी जी।
आपको एक बार फिर से बधाई, एक बहुत ही बेहतरीन और एंगेजिंग, जो सही मात्रा में मैं मानता हूँ कि हिंदुस्तान में अगर पॉलिटिकल बायोग्राफीज लिखी जानी तो इसी किस्म की लिखी जानी चाहिए जो क्रिटिकल, बैलेंस्ड, लेकिन कोई पैम्फलेटियरिंग नहीं है इसमें। तो उसके लिए बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ बुलाने का।
तो Abhishek Choudhary की ये किताब सेकंड वॉल्यूम दिसंबर में आना है, उसके लिए हमें इंतज़ार रहेगा और कोशिश करेंगे तब आपसे फिर से बात करने के लिए।
शुक्रिया, शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद ये कार्यक्रम देखने के लिए।